हेलो एवरीवन, आज 11 months बाद फाइनली मैं चैनल पर वीडियो आप सभी के लिए बना रही हूँ। सबसे पहले मैं आप सभी से माफ़ी मांगना चाहूँगी कि इतने लंबे समय से मैं आपको कोई भी कंटेंट प्रोवाइड नहीं करा पाई, और क्योंकि अभी आपके नेक्स्ट मंथ नेट के भी एग्ज़ाम हैं, तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए एक मोटिवेशन का काम करेगी, तो आप ये वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। पिछले 11 mahino में जो मैंने पढ़ाई की, जो अचीव किया, वो मैं आपको इस एक वीडियो के थ्रू बताना चाहती हूँ। सबसे पहले मैं बात करूँगी कि जो मेरा पहला एग्ज़ाम था, यानी कि मैंने तीन गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स दिए और तीनों मेरे क्लियर हुए, तो मैं आपको बारी-बारी सबके बारे में बताऊंगी, जिससे कि आप motivate हों और आप भी कुछ ऐसा ही करें जो आपके लिए ज़रूरी है। सबसे पहले मैं बात करूंगी लास्ट ईयर अगस्त में, जहां पर UP-PGT के एग्ज़ाम्स हुए थे और मैंने वो पेपर UP-PGT का दिया था, मैं अपीयर हुई थी। और मेरा जो आपको पता ही है कि I am already JRF qualified in political science, तो मैंने political science सब्जेक्ट से ही जो है अप्लाई किया था और उसको सिविक्स बोलते हैं पीजीटी में। तो मैंने पेपर दिया था रिटर्न अगस्त में, जो कि मेरा पेपर हुआ था। पेपर मेरा अच्छा हुआ था, 125 क्वेश्चंस उसमें आते हैं। और पेपर देने के बाद जब मैंने आंसर की से मिलाया तो मुझे समझ में आ रहा था कि जो मैंने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं वो काफ़ी अच्छे हैं, यानी कि मैं रिटर्न क्वालिफाई कर सकती हूँ और फाइनल सिलेक्शन के भी चांसेस हो सकते हैं। अगस्त में पेपर हुआ था और उसके बाद उसका जो है रिज़ल्ट आया और रिटर्न का, जिसमें कि मैंने रिटर्न क्वालिफाई कर लिया। रिटर्न क्वालिफाई करने के बाद पीजीटी में इंटरव्यू होता है। दो प्रोसेस है इसमें, दो स्टेप में ये पूरा प्रोसेस है, यानी कि पहले रिटर्न है और उसके बाद फिर इंटरव्यू है। इंटरव्यू मैं देने गई और क्योंकि इंटरव्यू के लिए मुझे इतना डर नहीं लग रहा था, क्योंकि मैं ऑलरेडी पीएचडी कर रही हूँ यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद से, और इसके पहले भी मैंने 5 यूनिवर्सिटीज़ के वाइवा दिए थे, तो मुझे काफ़ी इंटरव्यू का एक एक्सपीरियंस पहले से हो चुका था। तो मैं बहुत डर नहीं रही थी और मैं एकदम काम थी और मैं इंटरव्यू देने गई और इंटरव्यू मेरा अच्छा हुआ था। लगभग इंटरव्यू मेरा 15-20 मिनट चला था और काफ़ी प्रोडक्टिव पूरा वो सेशन था इंटरव्यू का। और उसके बाद मैं आ गई और मुझे फिर एक रिज़ल्ट का इंतज़ार, जैसे ही आप इंटरव्यू दे के आते हैं तो आपका बढ़ने लगता है। अब क्योंकि इंटरव्यू अच्छा हुआ था तो मुझे उम्मीद थी कि फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा मेरा। धीरे धीरे रिज़ल्ट का भी बारी आ गई और रिज़ल्ट आया अक्टूबर में, यानी कि फ़ाइनल जो रिज़ल्ट है वो अक्टूबर में आया। और मैं बहुत एक्साइटेड थी। जब मैंने वो पीडीएफ रिज़ल्ट की देखी तो उसमें मुझे मेरा रोल नंबर नहीं मिला, यानी कि मैं फाइनल सिलेक्शन में नहीं जा पाई। तो वो जो दुख था वो बहुत ज़्यादा हो गया था, क्योंकि मेरी उम्मीदें काफ़ी ज़्यादा थी पीजीटी के एग्ज़ाम से, क्योंकि पेपर अच्छा हुआ था, इंटरव्यू अच्छा हुआ था, तो चांस था नहीं कि मतलब नहीं होगा, लेकिन पेपर का जब रिज़ल्ट आया तो फिर वो पूरी जो उम्मीद है वो शैटर्ड हो गई और सिलेक्शन नहीं हो पाया। बहुत दुख हुआ कि जो सोच रहे थे वो नहीं हो पाया। लेकिन दुख के साथ यानी कि जब आप काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं तो फिर आप सोचते हैं कि अब ये तो हो गया, अब आगे हम और बेहतर क्या कर सकते हैं, यानी कि आगे क्या है। उस समय जब आप ये आपका जब फेलियर होता है तो आप काफ़ी ज़्यादा डीमोटिवेट हो जाते हैं और आपको अपने ऊपर डाउट होने लगता है कि आगे क्या होगा, यानी कि ये नहीं हुआ तो अब आगे क्या कोई मेरा एग्ज़ाम पास हो पाएगा, यानी कि मैं क्या आज भी काबिल हूँ कि मैं आगे एग्ज़ाम पास कर पाऊँ। तो ऐसे जो क्वेश्चंस है वो मेरे दिमाग में भी आने लगे थे कि आगे कोई एग्ज़ाम है अगर मैं उसे पास कर पाऊँगी कि नहीं। इसके बाद UP-PGT हो गया तो फिर इतना समय मेरे पास वैसे भी नहीं था कि मैं बैठ के सोच सकूं कि मेरा UP-PGT में सिलेक्शन नहीं हुआ, मेरा कहीं नहीं होगा, इतना सोचने का वक्त नहीं था क्योंकि फिर मेरा GIC lecturer का एग्ज़ाम था, उसका जो प्री का पेपर था वो सितंबर में हो चुका था और उसका रिजल्ट जो है वो दिसंबर में आया था रिटर्न का। वो UPHESC उसको ऑर्गेनाइज कराता है पेपर को और GIC lecturer का, तो उसमें मेरा प्री क्वालिफाई हो गया जो दिसंबर में जिसका रिजल्ट आया। ये भी पेपर टू स्टेप में होता है GIC lecturer का, यानी कि पहले प्री होगा और फिर मेंस होगा। प्री में जीएस और सब्जेक्ट दोनों के क्वेश्चंस आते हैं और मेंस में आपको दो पेपर देखने को मिलते हैं, एक हिंदी और एक आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट। तो मेरा प्री क्वालिफाई हो गया GIC का। उसके बाद मुझे मेंस की तैयारी में जुट जाना था, तो मैंने एक पूरा टारगेट बना लिया कि कैसे तैयारी करनी। सबसे पहले मैंने सिलेबस मेंस का डाउनलोड किया वेबसाइट से कमीशन की, और उसके बाद मैंने उसके ही अकॉर्डिंग पूरा अपनी तैयारी स्टार्ट कर दी कि ये जो मौका है मेंस देने का मिल रहा है और मैं पहली बार, मेरा वो UP-PGT का भी अटेम्प्ट था, पहली बार मेरा ये GIC lecturer का भी अटेम्प्ट था, तो पहली बार मौका मुझे मिला था, मेरा प्री क्वालिफाई हुआ तो मेंस था, तो मुझे पूरी जितनी मेरी मेहनत थी वो मुझे करनी थी और मैंने पूरा अपना थ्री मंथ्स डिवोट किया मेंस के लिए और काफ़ी अच्छा सब्जेक्ट भी हो गया और जो हिंदी का पेपर आता है वो दोनों ही मैंने अच्छे से तैयार कर लिया कि ये मौका नहीं जाने देना है। बाकी तो आ, सब गॉड की इच्छा होती है कि वो जो चाहेंगे वही होता है, हमारा काम तो मेहनत करना होता है। तो मेरा मेंस का पेपर मार्च में हुआ था GIC का, और पेपर अच्छा हुआ था। जब मैं पेपर दे के आई और मैंने आ, मुझे एहसास हुआ कि मतलब मैंने जो लिखा है जो काफ़ी अच्छा लिखा है और मेंस राइटिंग की मुझे उतनी प्रैक्टिस नहीं थी, पर क्योंकि मुझे नॉलेज थी, मैंने घर पे भी काफ़ी लिखा था, तो उसकी वजह से मैं अच्छा मेंस में कर पाई। तो मुझे उम्मीद वहाँ से मतलब होने लगी थी जब से मैं पेपर दे के आई थी कि शायद मेरा हो सकता है। लेकिन क्योंकि UP-PGT से जो दुख था वो बहुत ज़्यादा निकल नहीं पा रहा था कि अगर नहीं हुआ तो, नहीं हुआ तो, ये जो सवाल है ये बहुत परेशान कर रहा था। अब परेशानी अंदर से थी, लेकिन अब उसको क्या कहा जाए अब, लेकिन साथ में ये भी था कि इंतज़ार था कि शायद हो जाएगा, हो जाएगा, उम्मीद थी कि मतलब हो जाएगा, पूरा उम्मीद मैंने जैसे मैं मेंस दे के आई मुझे हो गया था कि मेरा सिलेक्शन इसमें हो सकता है। उसके बाद मेंस का धीरे धीरे वो टाइम भी आया जब मेंस का रिज़ल्ट आया, और मुझे रिज़ल्ट मैंने नहीं चेक किया था। जब रिज़ल्ट आया तो मुझे मेरे फ्रेंड्स ने बताया कि रिज़ल्ट आ गया है और देखो शायद जो इसमें दीपाली सिंह है ये तुम्हारा ही है, इस रोल नंबर मिला लो। तो फिर मुझे लगा GIC का रिज़ल्ट आ गया, तो मैंने रोल नंबर मिलाया और फिर देखा तो वो मेरा ही था। तो इस तरह मुझे पहली बार जो होता है ना कि आपको गवर्नमेंट जॉब यानी सरकारी नौकरी और आप उस उसमें जा रहे हैं, यानी कि मैंने net JRF किया तो मेरा एक शिक्षक और ये टीचिंग लाइन में ही जाने का टारगेट था। और फिर जब वो मैंने, मुझे इतनी खुशी हुई, मेरे आँखों के आंसू और मेरे माता पिता और मेरे भाई बहन के चेहरे की जो खुशी थी वो बहुत कुछ बयां कर रही थी कि मतलब हो गया, मतलब फाइनल सिलेक्शन हो गया कहीं पर, और जो पिछला जो दुख था नहीं होने का वो होने में बदल चुका था। तो काफ़ी ज़्यादा खुशी थी सब जगह मिठाई वगैरह बांटने में, और सब काफ़ी खुशी का माहौल था। भगवान को सबने धन्यवाद किया कि ये मौका मिला कि मैं आज इस काबिल हुई और मैंने ये कर दिखाया। साथ में एक और मेरा पेपर था जो कि है UPHESC assistant professor का पेपर, उसका भी रिटर्न नवंबर में हुआ था और उससे भी जब मैं पेपर दे के आई तो मुझे उससे भी उम्मीद थी कि मेरा रिटर्न का पेपर काफ़ी अच्छा हुआ है और मुझे इंटरव्यू के चांस मिल सकते हैं। सारे ये देखिए सब साथ में ही चल रहे थे, यानी कि आपके पास बैठ के सोचने का भी वक्त नहीं है कि अब आगे क्या, आप सोच भी नहीं सकते, आपको कंटिन्यू इन्वॉल्व रहना है कि आगे मेरा ये पेपर है, आगे मेरा ये इंटरव्यू है, यानी आप बैठ करके एक जगह सोचने का भी वक्त आपको नहीं है। पेपर मेरा नवंबर में हुआ, उसका रिजल्ट फेब में आया और जिसमें कि मेरा सिलेक्शन रिटर्न में मैं क्वालिफाई कर गई। रिटर्न क्वालिफाई करने के बाद शुरू हो गया वहाँ से इंटरव्यू का कि अभी इंटरव्यू बाकी है और इंटरव्यू देना है। और क्योंकि assistant professor की जो जॉब है वो मेरी ड्रीम जॉब थी, जिस दिन मैंने पीजी में net JRF क्वालिफाई किया था तो वो assistant professor बनने के लक्ष्य से ही मैं अपीयर हुई थी नेट के पेपर में। और तो मुझे था कि मतलब फाइनली ऐसा है कि अभी ये सबसे बेहतर है और अगर इसमें मेरा सिलेक्शन हो जाता है तो फिर ये है कि मैंने अपनी ड्रीम जॉब को अचीव कर लिया और मैंने कुछ कर दिखाया।
तो मेरा जब रिटर्न क्वालिफाई हो गया, फिर इंटरव्यू था, इंटरव्यू की डेट्स आई जो कि जुलाई यानी कि इसी मंथ में मेरा इंटरव्यू UPHESC में था। मैंने इंटरव्यू की तैयारी के लिए काफ़ी अपने आप को वक्त दिया, काफ़ी जो टॉपिक्स हैं, जो सब्जेक्ट हैं, मेरा जो पीएचडी का टॉपिक है उसको पढ़ा, सब्जेक्ट को पढ़ा, सारा जो वक्त है मैंने ये पूरा, हालांकि उसमें बीच में GIC का रिजल्ट आ गया तो थोड़ा सा तो मतलब होता है ना कि आप सेलिब्रेट करने लगे तो आपका थोड़ा सा डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाता है कि आप वक्त नहीं दे पा रहे हो अपने सब्जेक्ट को। लेकिन वो सेलिब्रेशन भी मैंने बस कुछ ही दिन किया और उसके बाद मैंने कहा घर पे कि भाई मेरा आगे भी इंटरव्यू है और वो मैं वही उसी को पाना चाहती हूँ और मेरी दिल इच्छा है कि मेरा सिलेक्शन वहाँ पे हो, यहाँ पे हो गया, आप लोग खुश हैं, लेकिन बस अभी ठीक है, अभी मुझे आगे के लिए तैयारी करनी है, मेरा इंटरव्यू है और मुझे पढ़ना है। तो फिर मैं इंटरव्यू की तैयारी में लग गई और धीरे धीरे वो तारीख भी आ गई जब मेरा इंटरव्यू की डेट थी और मैं गई इंटरव्यू देने। और इंटरव्यू में मतलब होता नहीं कि आप इंटरव्यू से पहले नर्वस होते हैं, लेकिन मैंने बताया कि मुझे इंटरव्यू से किसी भी तरह की कोई नर्वसनेस नहीं अभी बची है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस और मतलब इतना है कि मैंने जहाँ जहाँ इंटरव्यू दिया है कि मैंने क्वालिफाई किया है, तो मुझे वो कॉन्फिडेंस अंदर से था कि मतलब जाना है और जो भी पूछा जाएगा उसको एकदम पोलाइटली और एकदम अच्छे से बताना है। वो फिर टीचिंग के लिए बोलें या आपसे वो सब्जेक्ट पे पूछें या वो करंट अफेयर्स पे पूछें, पर आपका तैयार होना चाहिए। तो वो मैंने सब अपना अपने लेवल पे मैंने सब कुछ तैयार किया था। मैं इंटरव्यू के लिए गई और वहाँ पे चार मेंबर्स थे, यानी कि एक कमीशन के मेंबर सर होते हैं और और बाकी जो तीन हैं वो आपके सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स होते हैं। मैं गई और मुझसे जो है पूछा गया टॉपिक मेरा पीएचडी का और उससे क्वेश्चंस किए गए, तो वो मैंने बहुत ईज़िली बता दिए और मुझसे काफ़ी क्वेश्चंस मेरे पीएचडी के टॉपिक पे किए गए थे। उसके बाद मुझसे सब्जेक्ट पे क्वेश्चंस किए गए, जो तीनों प्रोफेसर्स थे उन तीनों ने ही मुझसे सब्जेक्ट पे काफ़ी सवाल जवाब मेरा हुआ और करंट अफेयर्स पे भी बात आ गई और काफ़ी चर्चा हुई और काफ़ी अच्छा इंटरव्यू मेरा हुआ था। मतलब मुझे जब मैं इंटरव्यू दे रही थी उस समय मैं बहुत कॉन्फिडेंट थी, क्योंकि जितने क्वेश्चंस वो पूछ रहे थे उसमें से मैंने मोस्टली के आंसर्स दे दिए थे। दो तीन क्वेश्चन थे जिनका मैं आंसर नहीं दे पाई थी, पर वह मैं उन उन क्वेश्चंस को अपने ऊपर हावी होने नहीं दे रही थी कि मतलब इसका मुझे आंसर नहीं आ रहा है, अभी क्या मैं घबरा जाऊँ क्या नहीं, ठीक है नहीं आ रहा है आप पोलाइटली सॉरी बोल के आगे बढ़ सकते हैं। फिर मैंने जो क्वेश्चन मुझसे पूछा गया मैंने उनका जवाब दिया आराम से पूरा और फिर मैं इंटरव्यू दे करके बाहर आ गई। इंटरव्यू दे के मैं बाहर आई, फिर मैंने घर पे सबको बताया कि इंटरव्यू मेरा हो गया है और अच्छा इंटरव्यू हुआ है, लगभग पंद्रह से बीस मिनट मेरा इंटरव्यू चला था और अच्छा है। और अब रिज़ल्ट पे डिपेंड करता है कि आगे क्या होता है, पर लेकिन क्योंकि ऐसे तो आप नहीं छोड़ सकते क्योंकि आपने इंटरव्यू दिया है तो उम्मीद लगाना तो हमारा होता नहीं, हमारा एक फ़र्ज़ बन जाता है कि हम एकदम से उसमें लग जाते हैं कि मतलब इसमें होना ही चाहिए। मतलब चाहत होती है कि ये ये पेपर मैंने दिया है, रिटर्न दिया, इंटरव्यू दिया, तो मतलब फाइनल सिलेक्शन के लिए मतलब होता है कि हो जाए, चांस बन जाए और फाइनली मुझे मतलब मिल जाए जो मैं चाहती हूँ। तो फिर एक दिन वो भी आया जब एक हफ्ते बाद इंटरव्यू के मेरा फाइनल रिजल्ट आया political science सब्जेक्ट में। और फिर मैंने वो होता नहीं पीडीएफ, जिसको हम होली पीडीएफ कहते हैं, यानी कि उसमें हमारा नाम हो तो हम उसको एकदम मान लेते हैं कि ये बहुत पवित्र पीडीएफ है। तो मैंने उसमें अपना नाम देखा और मुझे उसमें दिख गया आ, आ, अपना नाम दीपाली सिंह। सो मतलब बहुत अच्छा महसूस हुआ कि now finally I will I will call as assistant professor Deepali Singh. तो अच्छा लगा कि हो गया। फिर मैंने सबको घर पे भी बताया कि मतलब हो गया, पापा को, मम्मी को, भाई बहन सभी बहुत खुश हुए और जो मेरे दोस्त हैं उन सबको बताया, सबकी तरफ से बधाइयाँ आने लगीं, सारे रिलेटिव सब लोग, मतलब एक खुशी का माहौल है कि एक आपने GIC lecturer अचीव किया और फिर एक आप assistant professor हो गए। तो तो यहाँ तक मेरी जो जर्नी थी, यहाँ तक मैंने आपको बताया कि मतलब इन जो ये लास्ट 11 months थे इसमें मैंने क्या क्या किया, मैंने किस तरह से अपनी जो है ना अपना आपको वक्त दिया, बैठा मैं मैं मतलब बैठ के सोचना, अपने ग्रोथ पे मैंने ध्यान दिया, किन किन चीज़ों पे मैं ध्यान दूँ और मैं किस तरह से अपने जो ड्रीम्स हैं उनको अचीव कर सकूँ। ये काम मैंने इतने दिनों में किया और देखिए रिजल्ट्स आप सभी के सामने हैं। और इसमें देखिए सफलता में किसी एक आदमी का हाथ नहीं होता, सफलता में सबका हाथ होता है। इसमें मेरे डैडी, मेरी मम्मी, मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे दोस्त यार, सबका हाथ होता है, सभी साथ देते हैं। और मैं आपको बताऊं कि सबसे ज़रूरी सफलता पाने के लिए होता है जब आप अपने को और अपने लोगों को वक्त देते हैं तो सफलता आपको एक दिन ज़रूर मिलती है। इसी पर आप कायम रहिए और जो आप कर रहे हैं, जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं, आप नेट पेपर की पेपर की तैयारी कर रहे हैं या किसी और पेपर की तैयारी कर रहे हैं, उसको और फोकस तरीके से करिए और अच्छे से करिए और जितना हो सके किताबों को समय दीजिए और देखिए एक दिन वो आपको वहीं पहुंचाएंगी जहां आप जाना चाहते हैं। तो मैं इसके साथ आप लोगों को कहना चाहती हूँ कि आप जो पेपर की तैयारी कर रहे हैं उसको बहुत अच्छे से करें। और मोस्टली इस चैनल से जो है नेट एस्पिरेंट जुड़े हुए हैं, तो मैं उनको बेस्ट ऑफ लक कहना चाहती हूँ उनके एग्ज़ाम के लिए कि आप अच्छे से अपने एग्ज़ाम की तैयारी करिए और दे के आइए और नेट और जेआरएफ क्वालिफाई करिए। सो थैंक यू और थैंक यू।